है गाइज वेलकम बैक टू मैं चैनल ठेजि आज हम बनने वालें बहुत ही आसान और जटपट से बनने वाले दो बहुत ही खुबशूरवाइ प्लांटर जो के बिलकुल सिर्यमिक प्लांटर जैसे लगेंगे और बहुत आसान है बनाने बिल्कुल यह बाई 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 में निकाल लेते हैं थोड़ी थोड़ी ही यूज करने हैं क्योंकि गर्मी है बहुत जल्दी से रखना स्टार्ट हो जाती है और जब आप इसे यूज करें तो गीले कपड़ी से धके रखें जितना पौर्शन यूज निकालें तो देखे पाने डाल के मैंने इसको क्रम्भली सा एक टेक्स्टर वना लिया है उसके बार देखते हैं यह बन पाता है या नहीं अब इसमे थोड़ा से पाने की और जरूरत है चमज से थोड़ा सा पाने डाला है फिर से मैं इसको ऐर खुटा कर लूँगी और हातों से मसल मसल के एक डो तैयार कर लूँगी डो बिल्कुल हार्ड रखना है आपको सॉफ्ट नहीं रखना है तो सॉफ्ट रखेंगे तो आपका जो क्राप्ट है वो नीची की तरफ लटक जाएगा तो एक ग्लास लिया है ग्लास के ओपर मैंने थोड़ी सी ओईलिंग क तो इसको मैं पहले बेल के थोड़ा सा फ्लैट कर लूँगी अगर आपका जो वाल पुट्टी का डो है सॉफ्ट होगा थोड़ा ज्यादा ही मतलब सॉफ्ट होगा हाड नहीं होगा तो वो प्लेट से चिपक जाएगा फिर निकल नहीं पाएगा ये लेकिन मैंने इसको जह इसको निकालते हैं उससे पहले मैं थोड़ा सा इसको प्लेन कर लेती हूं पानी लगा के अब चाको की हैल्प से मैं थोड़ा से हटाऊंगी और फिर ये आराम से निकल जाएगा देखिए अब इसे हम रख देंगे ग्लास के उपर लेकिन ये जो मेरा वाल पुट्टी का ज लगा स्क्राफ टेट नहीं किया था बस रौन को जैसा मेरे से बेल दिया मैं यह जएंपर की तरफ यह उठाऊ फेको लुड़ा के क्यास। बहुत इजी है फ्रेंड्स ये वाला तो फट से बन चाता है ये वाला DIY तो बस रख देते हैं इसको सूखने के लिए तो कई गुंटे सूखने के बाद जब मैं शौर होगी कि पूरी तरीके से सूख चुका है तो अब इसे निकालने के बारी आ गई है बड़े ही हलके हाथ से हमें इसे निकालना है और देखे इजी लिए निकल गया और कितना खुबसूरत ये लग रहा है जरा सी वाल पुट्टी यूज़ किया सिर्फ दो मिनिट में ही ये बनके रेड़ी हो गया है बारी आती है इसको कलर करने की कलर में यूज़ कर रही हूं फ्रेंड्स इसमें ओयल पेंट सेंथेटिक एनिमल पेंट है रेड कलर मैंने लिया है इनकी शाइन बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और खराब तो ये होते ही नहीं है इनकी चमक सालो साल ऐसे ही बनी रहती है और इनके उपर हमें वार्निश करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है तो इसको मैंने कई घंटे रखा और सुखा लिया है अगर कड़ी दूप में आपको नहीं रखना है अगर कड़ी दूप में रखेंगे तो क्रेक साली का डर होता है अब मैंने लिया है यहाँ पर एक्रेलिक पेंट गोल्डन कलर लिया है और जो इसकी किनारियां है उपर की तरफ उस पे मैं golden color कर दूंगी इस तरीके से अब अगर आप कोई और design बनाना चाहते हैं आपके दिमाग में है कोई design तो आप वो भी बना सकते हैं कोई paint से flower और भी बना सकते हैं लेकिन मुझे इतना ही बनाना था तो simple सा unique सा बहुत beautiful यह लग रहा है देखिए जो भी ceramic जो भी fancy pots होते हैं उनमे direct plant नहीं लगाए जाते हैं direct plant लगाएंगे तो पानी और डलने से वो जल्दी खराब हो जाते हैं तो आपके DIY सालो साल चले तो इसकी लिए आप उनमें कोई भी fake plant लगाए या फिर किसी छोटे से container में लगाके आप live plant भी लगा सकते हैं तो मैंने लगा दिया है एक fake plant और कितना खुबसूरत यह लग रहा है जट से बनने वाला planter चलते हैं अगली planter की तरफ तो यह है एक container कुकी का container था जो की खराब है बिल्कुल नीचे से मुझे इसे कट करना है तो मैंने soldering iron गरम किया है और उससे मैं इसको कट करूँगी धीरे धीरे अगर यह machine नहीं है आपके पास तो आप चाकू गरम करके भी इसको काट सकते हैं मेरे डबा को ज़्यादा ही मजबूत था तो मुझे काफी time लगा इसे कट करने में लेकिन कट काफी अच्छे से गया था यह देखिए कट होगे है कंटेनर और जो मेरा कंटेनर है फ्रेंट्स मैं उसको उल्टा बना रही हूं उपर की तरफ से थोड़ा पतला है और निची की तरफ से चोड़ा है इसका मूँ अब वाल पुट्टी का मैंने डो बनाया है और उसको मैं बेल लूँगी अच्छे त नहीं बनानी है एक एक्स्ट्र जो वाल पुट्टी उसको हटा देंगे नीचे वाले पोर्षल को हम बाद में कवर करेंगे तो एक शीट मैंने लगा दिए है दूस्री शीट में लगा रही हूं इसके ऊपर पूरा ही हमें इसे कवर कर लेना है और फ्रेंट्स वॉल पुट्टी की बात क्या होती है बहुत अच्छी बात क्या होती है कि अगर आप वॉल पुट्टी में जैसे काम कर रहे हैं वॉल पुट्टी अपकी खतम हो गई अभी आपको नहीं बनाना है पी बदेर लगाएं तो जब भी आप इसको बनाये बिल्कुल ऐसे विया दूआं लगाएं। क्योंकि ये वाली वाल पुट्टी पर सूख जाएगी खराब हो जाएगी गर्मी बहुत जादा है इस टाइम अब मैं पानी लगा लगा के इसको थोड़ा सा स्मूध कर लूँगी इस तरीके से और जो थोड़ी बहुत कमी पेशी रह जाएगी हम दुबारा वाल पुट्टी का पेस्ट बना के जहाँ पर भी हमें गड़े वगरा नजर आएंगे उनको सब को हम कर लेंगे फिल और फ्रेंट जो नीचे वाला हिस्सा है इसका मैंने इसमें वाल पुट्टी का थोड़ा सा और डो लगा के और फिर नीचे वाले पॉर्शन को चोड़ा और उपर वाले को पतला इस तरीके से मैंने बना लिया था तो ये वाला है, इसको मैं रखती हूँ, पूरा कम्प्लेट करके दिखाती हूँ आपको ये देखिए, ये मैंने नीचे से थोड़ा सा इसमें और वॉल पुट्टी का पेस लगाया था तो नीचे से चोड़ा नजर आ रहा होगा आपको फिर मैंने इसको ड्राय कर लिया है, धूप में ड्राय नहीं करना है, क्रेक्स बढ़ जाएंगे इसमें फिर मैंने थोड़ा सा पेस लगाया है और वॉल पुट्टी का डो बनाया है और इसको बनाएंगे हम इसकी नोज की तरह यह वाले डो थोड़ा ज़्यादा था तो मैंने कर दिया है इसमें से कम हम इसकी अच्छी सी शेप देते देते इसको बनाएंगे उगलियों से आप इसको अच्छी सी शेप दे सकते हैं बॉल पुट्टी के साथ काम करना फ्रेंट को sorry planter को या फिर आपने कुछ से ही DIY करके बनाया है तो देखिए मैं पानी लगा रही हूं और उंगली से मैंने इसको बिल्कु स्मूद कर दिया है सूखने के बाद ऐसा नजर आ रहा है हमारा ये planter और अब हमें इसे घिसके करना है बिल्कु स्मूद सेंट पेपर लिया है मैंने और मैं इसको अच्छे से घिस जोंगी इतना नहीं घिसना है आपको कि आप डबा ही निकाल दें अंदर से लेकिन इतना घिसना है कि बिल्कु स्मूद हो जाए और कहीं से भी हमें कोई भी यह देखी घिसके कितना स्मूद हो गया है यह बिल्कुल और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं भी दीरे दीरे वाल पुट्टी क्राफ्ट में एक्सपर्ट बन ही जाओंगी तो अब मैंने लिया है यहाँ पर ग्रीन कलर में थोड़ा सा मैंने वाइट मिला है और इसके बाद इसके बाद बना बना के यूज़ करती है और इसके अलावा मेरे पास कोई कलर नहीं है फ्रेंट इनी से मैं बनाती रहती हूं कलर और यह वाला शेड बहुत ब्यूटिफुल है और बिल्कुल सिरेमिक जैसा लग रहा है देखिए शाइनिंग देखिए इसकी कितनी खुबस बना खुबसूरत है इसमें जरा सकता अमोर बाकी है और बन जाएगा अपका धासू सा प्लांटर अब इसकी आई और लिप्स सौरी मूँ बनाने के लिए मैंने लिया है ब्लेक कलर बस ज्यादा हमें इसमें काम नहीं करना है बहुत सिंपल सा प्लांटर है लेकिन अच्छा लगा तो like, comment, share and subscribe जरूर करें अपने friends के साथ share कर सकते हैं अगर कोई interested है DIY बनाने में या फिर gardening करने में तो चली friends चलते हैं, मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए good bye, happy gardening